नमस्कार, News 24 में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज बात करेंगे उत्तर भारत में फैली हुई जहरीली हवा की। जी हां, Delhi एनसीआर ही नहीं, देश के कई शहरों की हवा जहरीली हो गई है। घना कोहरा और धुंध से हालत खराब हो गए हैं। लगातार बढ़ते वायु प्रदूषण से सांस लेने में दिक्कत हो रही है। ऐसा लग रहा है कि पूरा पूरा उत्तर भारत गैस चैंबर बन चुका है। Delhi, नोएडा, गाजियाबाद, गुरुग्राम ही नहीं, यूपी, हरियाणा, बिहार, पंजाब, यहां तक कि एमपी के शहर शहर प्रदूषण से इस वक्त घिरे हुए हैं। वायु गुणवत्ता खतरनाक लेवल पर है। हवा की गुणवत्ता का स्तर 500 तक पहुंच गया है और कहीं-कहीं तो 900 तक का आंकड़ा छू रहा है, जो इस मौसम का सबसे खराब स्तर है। इसको देखते हुए Delhi समेत कई शहरों में स्कूल बंद कर दिए गए हैं। यहां सवाल यह है कि हवा के हालात आखिर कब तक ठीक हो पाएंगे। इस जहरीली हवा से लोगों को परेशानियां तो हो ही रही हैं, साथ ही साथ हम ये भी बता दें कि Delhi में इस वक्त क्या हालात हैं, वो ग्राउंड रिपोर्ट क्या है, हम आपको दिखाएंगे। मेरे साथ ग्राउंड जीरो पर चलिए। तो Delhi में बढ़ते प्रदूषण पर गोपाल राय ने भी बड़ा बयान दिया है। Delhi सरकार की केंद्र से कृत्रिम बारिश कराने की मांग की गई है। आपको हम ये बता देते हैं कि कृत्रिम बारिश की मांग लगातार Delhi सरकार जो है केंद्र सरकार से करती रही है। कृत्रिम बारिश से प्रदूषण हट सकता है, ये दावा किया है गोपाल राय ने। कृत्रिम बारिश के लिए सभी विभागों की बैठक हो, ये भी उन्होंने कहा। इसके अलावा कृत्रिम बारिश करवाना बेहद जरूरी है, ये गोपाल राय ने बयान दिया है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि लगातार जब भी ऐसे हालात हुए हैं Delhi सरकार की तरफ से केंद्र सरकार को यह लगातार कहा गया कि कृत्रिम बारिश कराया जाए।
हमें लगता है कि अब वो समय आ गया है कि Delhi के अंदर इस स्मॉग की चादर को तोड़ने के लिए, Delhi के लोगों को प्रदूषण से मुक्त कराने के लिए artificial rain कराई जाए। इसके लिए माननीय भूपेंद्र यादव जी को चिट्ठी लिख रहा हूं कि तुरंत केंद्र सरकार इमरजेंसी मीटिंग कॉल करे और इसमें त्वरित गति से Delhi के अंदर प्रदूषण को कम करने के लिए जो स्मॉग की चादर छाई हुई है उसे खत्म करने के लिए artificial rain के लिए पहल की जाए।
तो इसी बड़ी खबर पर हमारे साथ दो संवाददाता जुड़ रहे हैं। एक पटना से जुड़ रहे हैं अमिताभ ओझा, तो वहीं Delhi से जुड़ रहे हैं यूसुफ। सबसे पहले मैं यूसुफ का रुख करना चाहूंगी जो अक्षरधाम पर इस वक्त मौजूद हैं। यूसुफ, हालात आप देख रहे हैं, लगातार ग्राउंड रिपोर्ट भी देख रहे हैं, और ऐसे में यही सवाल उठता है कि चूंकि गोपाल राय की इस वक्त बाइट आई है, बयान आया है कि कृत्रिम बारिश होना चाहिए, कृत्रिम बारिश करने से क्या ये जो समस्या लगातार बनी हुई है उसमें कुछ सफलता प्राप्त हो सकेगी?
पर्यावरण मंत्री हैं गोपाल राय, उन्होंने कहा था कि ये केंद्र सरकार को जो है उन्होंने ये चौथी चिट्ठी लिखी है, यानी कि चार बार वो केंद्र सरकार से अपील कर चुके हैं।
यूसुफ, आपको मेरी आवाज मिल रही है?
जी।
चलिए हम रुक कर लेते हैं अमिताभ का। इस बीच कुछ ऑडियो की दिक्कत है। अमिताभ, हालात सिर्फ Delhi एनसीआर में ही नहीं, बिहार हो, यूपी हो, मध्य प्रदेश हो, हरियाणा हो, तमाम जगहों पर इसी तरीके के बने हुए हैं। फिलहाल तो ये बताएं कि बिहार में क्या इस वक्त स्थिति है और इससे निपटने के लिए राज्य सरकार क्या कुछ कदम उठा रही है?
देखिए बिल्कुल, सबसे पहले ताज़ा जो अपडेट है अभी मंगलवार को दोपहर एक बजे तक बिहार के पटना की बात करें तो पटना में जो एक्यूआई लेवल था वो करीब 320 है, जबकि पटना से सटे हाजीपुर का एक्यूआई लेवल जो है वो 408 के ऊपर में है, जबकि रविवार के दिन पटना में सबसे ज़्यादा था और एक्यूआई लेवल जो है 500 के ऊपर चला गया था। और जिसके बाद नगर निगम ने कई इलाकों में, देखिए पटना में कंस्ट्रक्शन का काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है और यहाँ पे मेट्रो का काम चल रहा है, डबल डेकर का काम चल रहा है।
हम्म
फिलहाल ये कारण जो नजर आ रहा है काफ़ी धूल उड़ते हैं, तो फिलहाल नगर निगम की तरफ से कई फॉगिंग गाड़ियां चलाई जा रही हैं जो, जो इन इलाकों में जहां जहां ज़्यादा तक ज़्यादा एक्यूआई लेवल ज़्यादा गया था, जहां धूलकण ज़्यादा थे, वहां पे सड़कों की सफाई की जा रही है, साथ में पानी का छिड़काव किया जा रहा है। और जिसका नतीजा है कि कल से आज तक आज कुछ कम हुआ है, लेकिन फिर भी जो डेंजर जोन है उसमें बना हुआ है। 320 के करीब में आज एक बजे का जो रिपोर्ट है पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का, उसके अनुसार आज एक बजे तक 320 आका गया। क्योंकि देखिए पटना के आसपास जो गंगा के किनारे इलाका है, अब जब पानी कम हुआ है तो वहाँ धूल काफ़ी तेजी उड़ रहे हैं। और दूसरी की जो सोनपुर का जो इलाका है, जो हाजीपुर का इलाका है, वहाँ पे सोनपुर मेला चल रहा है, गाड़ियाँ काफ़ी जा रही थी, इसलिए से माना जा रहा है कि वहाँ पर जो है जो कारण है वो कहीं जो ट्रैफिक का दबाव है उसके चलते वहाँ पे ज़्यादा बढ़ रहा है।
हम्म हम्म
लेकिन पटना की हालात चौंकाने वाली है, क्योंकि पटना के जो वो इलाके है, बोरिंग रोड हो गया, पाटलिपुत्रा, एस के पुरी, ये तमाम जो इलाके हैं जो व्यवस्था वाले, जहाँ ट्रैफिक जाम, ट्रैफिक स्थिति ज़्यादा ओवर क्राउडेड होती है, वहाँ पर ये स्थिति ज़्यादा चौंकाने वाली है कि वहाँ पर जो है एक्यूआई लेवल काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाता है और फिर शाम में वो फिर नीचे जाता है। तो यहाँ पे स्थिति काफ़ी खराब है। हालांकि पटना में अभी फिलहाल इसको लेकर कोई स्कूल कॉलेज बंद नहीं किए गए हैं, लेकिन नगर निगम अपने स्तर से प्रयास कर रहा है कि पानी का ज़्यादा से ज़्यादा सड़कों पर छिड़काव हो सके और जिसके चलते जो धूल है।
हम्म बिल्कुल। देखिए अमिताभ, जैसे आपने कहा भी, अभी कहा भी आपने कि 400 का आंकड़ा वहां भी जा, जा चुका है और ऐसी स्थिति में सिर्फ Delhi एनसीआर में ही दमघोटू हवा नहीं है, बिल्कुल देखा जा सकता है कि कई राज्यों में भी ऐसी स्थिति है। इसीलिए एक बार मैं रुख दोबारा से करना चाहूंगी यूसुफ।